Good afternoon and welcome to Reasoning Expert. I am Rahul. तो आज का जो हमारा वीडियो रहेगा, मेन वीडियो रहेगा Distance and Direction के क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। तो पहला question ये है, a villager went to meet his uncle in another village. मतलब एक विलेजर है वो अपने अंकल के पास मिलने जाता है दूसरे विलेज पे, जो कि क्या है 5 kilometre away in the north east direction पे है ऑफ हिज ओन विलेज। तो एक ये विलेजर जो है ना, यहाँ मैं लिख देता हूँ, ये विलेजर है, ठीक है, ये विलेजर आ गया यहाँ पे, उसको मैंने ए पॉइंट दे दिया, ठीक है, ए। ये कहाँ जा रहा है, अनदर विलेज जा रहा है अपने अंकल से मिलने, जो कि कितना दूर है, 5 kilometre away in the north east direction of his own village. मतलब यहाँ से नॉर्थ ईस्ट Direction जाना है। तो देखो नॉर्थ ईस्ट Direction कौन सी होती है, ये रहती है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, और ये जो रहती है ना, ये, ये रहती है नॉर्थ ईस्ट Direction, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट ये रहती है, ये क्या रहती है, नॉर्थ वेस्ट साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट। तो आपको जाना क्या है, नॉर्थ ईस्ट जाना है। तो नॉर्थ ईस्ट वाली Direction हमेशा ऐसे जाते हैं, ठीक है। कितना है, 5 किलोमीटर, 5 किलोमीटर मैंने लिख दिया। ए से गया यहाँ पे, कौन सी जगह है, ये वाली जगह कौन सी है, अंकल का विलेज है ये, ठीक है, अंकल विलेज, अंकल विलेज है। तो इसको मैं क्या नाम देता हूँ, इसको ए दे दिया, इसको पॉइंट बी नाम दे देता हूँ, ठीक है। यहाँ तक पढ़ लिया। आगे क्या बोल रहा है, from there he came to meet his father in law village. अब यहाँ से वो कहाँ जा रहा है, अपने फादर इन लॉ के विलेज जाएगा, जो कि कितना दूर है, 4 kilometre in the south of his uncle village. मतलब यहाँ से वो कहाँ जाएगा, अब साउथ में जाएगा 4 किलोमीटर। तो साउथ में 4 किलोमीटर ये चला गया। ये जगह कौन सी है, फादर इन लॉ का विलेज है ये, लिख देता हूँ मैं फादर इन लॉ विलेज, ठीक है। तो इसको पॉइंट सी नाम दे दिया मैंने। अब यहाँ तक वो पहुँच गया, ठीक है, यहाँ 4 किलोमीटर यहाँ तक पहुँच गया। अब question आगे हमें पूछ क्या रहा है, how far away and in what direction is he now. देखो question समझो, इसमें पूछा क्या है। अगर कुछ लो-, ब-, जैसे नॉर्मली कोई भी पढ़ता है ये वाला, अगर question पढ़ेगा तो वो क्या सोचेगा, Direction वो बोलेगा अभी कहाँ पे फेस कर रहा है, ये साउथ की Direction को फेस कर रहा है। तो कुछ लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बोलेंगे साउथ नहीं है तो नन ऑफ दीज लगा देंगे हम एन ओ टी, क्योंकि यही, यहाँ यही बोले ना how far away and in what direction is he now. तो कोई सोचेगा तो बोलेगा ये Direction तो उसकी साउथ ही है नीचे की, लेकिन नहीं, इसमें पूछा पता क्या है, हाउ फार अवे। अब फार अवे का मतलब क्या होता है, शॉर्टेस्ट Distance, मिनिमम Distance बोलो या शॉर्टेस्ट Distance बोलो, एक ही बात है। How far away and in which direction is he now, तो मतलब आपको ये सब चीज़ें जो बोल रहा है, आपको शॉर्टेस्ट Distance निकालना है कहाँ से, पॉइंट ए से। यहाँ पर मेंशन नहीं किया है कि आपको स्टार्टिंग पॉइंट से चेक करना है, यहाँ पर इतना ही बोला है कि इज ही नाउ, कहाँ पर है वो, कितना दूर है और कहाँ पर है, बस इतना बोला हुआ है। लेकिन यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पर आपको हमेशा अगर इस टाइप की कहीं भी कोई question आपको नीचे करके बोला हो कि how far away and in what direction is he now, तो आपको ये करना है, जो उसका स्टार्टिंग पॉइंट है वहीं से चेक करना है कि ये कौन सी Direction में और कितनी दूर है। तो देखो यहाँ से मुझे चेक करूँगा, ए टू सी मुझे चेक करना है ना, तो ए से सी यही स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, यहाँ से चेक करूँगा तो ये Direction कौन सी होती है, ये वाली, ये ईस्ट की Direction है। तो अभी ये कहाँ पर है, ईस्ट वाली Direction में है, ठीक है, ये तो मुझे पता चल गया। लेकिन कितना दूर है, हाउ फार अवे बोला है, तो शॉर्टेस्ट Distance नहीं फाइंड आउट करना है किसका, ए और सी का। तो देखो कभी भी ए सी स्क्वायर निकालना है, मैं, मैं बड़ी वाली साइड की बात नहीं कर रहा, देखो ए बी जो है ना ये बड़ी वाली साइड है, सबसे लंबी साइड होती है ना, और बाकी ये दो छोटी वाली होती हैं। तो मुझे छोटी वाली फाइंड आउट करनी है, तो मुझे क्या करना होता है, ए बी का स्क्वायर यहाँ माइनस लेगा, प्लस नहीं लेगा, माइनस लेगा बी सी का स्क्वायर, अब देखो मैं बताता हूँ आपको प्लस कहाँ पे लगता है। प्लस पता है कहाँ लगता है? जब आपको ए और बी फाइंड आउट करना है, मतलब ए और बी का अगर सपोज करो Distance यहाँ गिवन नहीं होता और ए और सी का गिवन होता, तो मुझे अगर ये फाइंड आउट करना है तो इसका जो फॉर्मूला रहता है वो क्या रहता है? देखो ए बी स्क्वायर अगर मुझे फाइंड आउट करना है तो उसका फॉर्मूला क्या रहेगा? A C square plus B C square, ठीक है। प्लस तब लगता है जब बड़ी वाली आपको फाइंड आउट करनी है। अगर आपको छोटी फाइंड आउट करनी है, जैसे अभी मैं कर रहा हूँ ए सी स्क्वायर फाइंड आउट करना है, तो इसमें हम क्या करते हैं, ए बी का स्क्वायर, ठीक है, माइनस बी सी का स्क्वायर, ठीक है, माइनस लग जाता है। अगर बी सी फाइंड आउट करनी है, बी सी का स्क्वायर ये वाली लेंथ फाइंड आउट करनी है, तो A B square minus A C square, तब भी माइनस ही चलेगा। प्लस पता है कहाँ पे चलता है? देखो प्लस वहीं पे चलेगा जहाँ पे आपको लंबी वाली साइड फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ मुझे लंबी वाली साइड दी है और एक साइड वाली छोटी वाली दी है, तो और मुझे फाइंड आउट क्या करना है, ए सी निकालना है। तो ए सी निकालने के लिए क्या होता है, माइनस चलता है। तो ए बी का स्क्वायर, ए बी कितना है, फाइव का स्क्वायर माइनस बी सी कितना है, फोर का स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया। अब मैं क्या करूँगा, फाइव फाइव ज़ा twenty five, sixteen, sixteen minus twenty five कितना हो गया, रूट नाइन। अब देखो रूट नाइन जो होता है वो क्या होता है, उसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म थ्री रहती है। देखो थ्री का स्क्वायर क्या रहता है, नाइन रहता है। तो ये नाइन जो है ये परफेक्ट स्क्वायर है किसका, थ्री का। तो इसको जब भी रूट नाइन का भी वैल्यू आती है तो उसको सिंप्लीफाइड फॉर्म करके क्या लिखते हैं, अकेला थ्री, ठीक है, स्क्वायर नहीं लगाते हैं, थ्री लिखेंगे, ठीक है। तो इसका जो रूट सॉल्व करके आया वो क्या आया, थ्री आया। तो मेरा पूरा पूरा आंसर क्या होगा, थ्री मीटर मीटर ईस्ट वाली Direction. तो ये मेरा फुल आंसर है, ठीक है। तो इसका आंसर यहाँ पे कहाँ मिला है मुझे, option number B, three metre east, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम वाले क्वेश्चन जो है इनको सॉल्व करते हैं, ठीक है। और याद रखना हमेशा कहीं भी बड़ी वाली साइड निकालनी हो ना ए बी, तो क्या होता है, प्लस चलता है, A C square plus B C square, ठीक है। कभी छोटी वाली साइड निकालनी है, अगर ए सी निकालनी है या बी सी निकालनी है तो ए सी और बी सी के क्या होता है इनके टाइम पे माइनस चलता है, ठीक है। तो I hope आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आएगा। क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करता हूँ। तो गाइस question number second screen के ऊपर ये है, Ashok start started walking towards south, ठीक है, आफ्टर वॉकिंग फिफ्टी किलोमीटर। तो ये लाइन जो यूज़ की है किसके लिए की है, इस वाली लाइन के लिए। यहाँ पर सिर्फ इतना बताया है अशोक स्टार्टिंग वॉकिंग, मतलब वो नीचे साउथ को वॉक कर रहा है, लेकिन उसके आगे ये नहीं, यहाँ पर मुझे पहली लाइन में ये नहीं बताया कि कितना मीटर उसने रन किया। आगे बोल रहा है आफ्टर वॉकिंग फिफ्टी, मतलब ये आफ्टर वर्ड जो है इस वाली लाइन के लिए यूज़ किया है, ठीक है। तो हमेशा याद रखा करो ये। तो पहले वो क्या कर रहा है, फिफ्टी मीटर जा रहा है साउथ में, ठीक है, फिफ्टी मीटर साउथ में चला गया। He took a right turn, अब यहाँ से उसने राइट टर्न लेना है, वॉक थर्टी मीटर, तो राइट टर्न यहाँ पर आएगा, तो राइट टर्न लेकर कितना जा रहा है वो, थर्टी मीटर जा रहा है, ठीक है। He then took a right turn and walked hundred metre. अब देखो राइट टर्न ऊपर को जाएगा तो हंड्रेड कहाँ आएगा, ऊपर आएगा, क्योंकि पचास ही है, तो सपोज करो पचास में यहाँ तक मान लेता हूँ कि ऊपर जगह नहीं है ना, तो हंड्रेड मीटर मैंने ये मान लिया, ठीक है, फिफ्टी ये फिफ्टी ये हंड्रेड कर लिया। आपको लग रहा होगा कि ये फिफ्टी लग नहीं रहा है, लेकिन अब देखो यहाँ से ऊपर नहीं जा सकता ना, ये सब लिखा हुआ है बस बताने के लिए, ठीक है। ये हंड्रेड यहाँ तक हो गया। अब आगे क्या बोल रहा है, he again took a right turn and walk thirty. अब फिर से क्या कर रहा है, राइट ले रहा है और थर्टी जा रहा है, तो ये और ये Distance बराबर है, ऊपर वाला और ये वाला, ठीक है। और यहाँ पे ये रुक गया। अब बोल रहा है he again ये थर्टी यहाँ तक हो गया। How far and in which direction was he from the starting point, ठीक है। तो मुझे यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट से चेक करना है कि कितना ये Distance और कौन सी Direction है, ठीक है, ये चेक करना है। तो ये तो कोई भी easily बता देगा। देखो ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है, और चेक मुझे यहाँ पर करना है तो मैं ऊपर को देखूँगा, ठीक है। अब देखना है मुझे यहाँ से यहाँ तक का Distance कितना है, तो देखो यहाँ से फिफ्टी इतना है तो आगे वाला भी फिफ्टी होगा क्योंकि टोटल हंड्रेड है यहाँ से यहाँ तक, तो फिफ्टी यहाँ पर हो गया, फिफ्टी यहाँ पर हो गया, तो ये कितना Distance हुआ, फिफ्टी मीटर हो गया यहाँ का। और ये Direction कौन सी है जो एरो ऊपर को बन रहा है, स्टार्टिंग पॉइंट से चेक करना है मुझे, तो ये वाली कौन सी Direction है। तो गाइस देखो चेक करो यहाँ पे मेरा यहाँ तक आ गया है, ठीक है। अब मुझे आगे question बोल रहा है how far how far and in what direction was, देखो वॉज लिखा है, इज नहीं लिखा है, is he from the starting point, was मतलब पहले की बात कर रहा है ये। तो देखो Distance तो आपको पता है कि फिफ्टी मीटर रहेगा, लेकिन Direction कैसे करोगे, Direction पहले वाली फाइंड आउट करेंगे, पहली वाली, ये वाली अभी पुरानी वॉज वाली Direction कौन सी है, ईस्ट की Direction है, ठीक है। फिफ्टी मीटर क्या रहेगा, ईस्ट रहेगा, इसमें नॉर्थ नहीं आएगा। अगर यहाँ पे इज लिखा होता ना, how far and in what direction is he from the starting point, इसका मतलब अभी की करंट पोजीशन बतानी है, तो वो क्या होती है आपकी नॉर्थ Direction होती है, ठीक है। तब आपका आंसर क्या होता है फिफ्टी मीटर नॉर्थ, लेकिन यहाँ पे वॉज बोला हुआ है, ठीक है, in what Direction was he, तो पहले की बात कर रहे हैं, स्टार्टिंग में चेक करो तो पहले वाली Direction जो भी यहाँ पर एंड पॉइंट में पहुँच गया है, तो ये वाला Direction कौन सा है, ईस्ट रहेगा, ठीक है। अब ये ईस्ट को जा रहा है ना, देखो ये फेस किया है इसने, तो ईस्ट वाला Direction रहेगा, ठीक। कहीं भी यहाँ पे इज लगा होगा तो, तो आपकी Direction कौन सी रहेगी, नॉर्थ रहेगी, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट से चेक करना है। अगर सपोज करो यहाँ पे वॉज लिखा है तो पुरानी वाली Direction आपने क्या करना है, अपना आंसर देना है। तो इस वाले question का आंसर क्या होगा, N O T, none of these, क्योंकि यहाँ पे वॉज बोला था तो मुझे पुरानी वाली Direction ही फाइंड आउट करनी है, जो लास्ट में जो आई थी, लास्ट में वो कहाँ फेस कर रहा है, ईस्ट को। अगर यहाँ बोला होता how far and in which direction is he from the starting point, अगर स्टार्टिंग पॉइंट इज लगा होता ना, इज, इज मतलब करंट वाली पोजीशन, अभी कहाँ पर है तो अभी ये नॉर्थ पे आना था, ठीक है, इज वाली, लेकिन उन्होंने वॉज बोला था, तो वॉज के लिए क्या होती है, पीछे वाली जो रहती है हमारी Direction रहती है, हम वो यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों में आप क्या करो, कंफ्यूज मत हुआ करो कभी, ठीक है। तो आगे वाला question लेकर आता हूँ मैं। तो guys question number third screen के ऊपर ही है, point P is twelve metre south of point A. तो अगर मैं इसको पॉइंट ए ले लेता हूँ तो इसके साउथ पे कितने पर है, ट्वेल्व मीटर पे कौन है, बी बैठा हुआ है, ठीक है। तो बी मैंने यहाँ लिख लिया। Point C is twenty four metre east of point B, point B के ईस्ट में ट्वेंटी फोर मीटर पे कौन है, पॉइंट सी, ठीक है, ये पॉइंट सी हो गया। आगे बोल रहा है पॉइंट डी इज आठ metre south of point C, तो आठ मीटर यहाँ से मैं कितना जाऊँगा, साउथ में चला जाऊँगा, ठीक है। तो ये पॉइंट डी आ गया यहाँ पे, ठीक है। पॉइंट डी इज बारह metre east of point E, point D is बारह मीटर ईस्ट, बारह मीटर तो चौबीस ये है बी और सी का Distance, तो बारह कितना आएगा यहाँ पे, ये बारह आ जाएगा, ठीक है। ये Distance बारह आ गया, कहाँ से कहाँ तक का बोला है, पॉइंट ई से, तो ये पॉइंट ई आ गया। आगे बोल रहा है एंड पॉइंट एफ इज आठ metre north of point E, आठ मीटर नॉर्थ, तो देखो आठ मीटर क्या है, सी और डी का Distance आठ है, तो यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा। तो ई और एफ का Distance कितना हो गया, एट मीटर हो गया। तो ये मेरा फाइनल डायग्राम बन गया है। अब क्वेश्चन मैं यहाँ लिखता हूँ, फिर उसके बाद हम उसका आंसर सॉल्व करेंगे। तो गाइस देखो, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे? If a man has to travel point E from point A point E तक जाना है उसे कहाँ से? पॉइंट ए से जाना है, ठीक है? पॉइंट ए से ई तक जाना है through these point by the shortest distance ठीक है? Which of the following points will he pass pass through first मतलब इसका बोलने का मतलब ये है कि इसे शॉर्टेस्ट Distance जाना है कहाँ से? ए से ई जाना है। तो सबसे पहले वो कौन से पॉइंट से पास करेगा, ये बोल रहा है, ठीक है? तो तो क्या देखो, ये जो गिवन पॉइंट्स दिए ना मुझे, ये इनकी बात कर रहा है, ये जो हमें गिवन पॉइंट्स है ना, ये सब बोल, ये सब जो गिवन दिए है, यहाँ से हमें ये बोल क्या रहा है, अगर एक बंदे को कहाँ जाना है, ए से ई तक जाना है, शॉर्टेस्ट Distance लेने तो, तो, तो शॉर्टेस्ट Distance हम लेते कहते हैं, देखो शॉर्टेस्ट Distance कहीं भी जाता है तो वो भी ऐसे ही जाता है, ठीक है, पैरेलल करके जाएगा। पाइथागोरस थ्योरम कब अप्लाई होता है, ऐसे जाएगा, फिर यहाँ से ये वाला जाएगा, ऐसे करके तभी ये शॉर्टेस्ट Distance जाएगा ना, ए से ई तक जाना है तो ऐसे करके ही शॉर्टेस्ट Distance बनता है, ठीक है। तो ये हमें आगे बोल क्या रहा है, which of the following point will he pass pass through first. तो देखो इसको या, ये वाली जगह फाइंड आउट करनी है तो उसको पहले ये साइड पता करनी पड़ेगी। तो पहले वो कौन से पॉइंट से जाएगा, पहले वो बी पॉइंट से जाएगा, फिर बी से यहाँ आएगा, फिर यहाँ से ई जाएगा, तब जाके क्या बनेगा वो शॉर्टेस्ट Distance वो फाइंड आउट करेगा। तो पहला पॉइंट क्या है, बी है, तो आंसर क्या रहेगा, पॉइंट ऑप्शन नंबर डी जो है आपका आंसर रहेगा, ठीक है। कुछ ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, देखो क्वेश्चन को समझो और सॉल्व करो। If a man has to travel E from point A, उसे ई तक जाना है, कहाँ से, ए से जाना है, through these point by the shortest distance. ये जो गिवन पॉइंट्स है बाय द शॉर्टेस्ट Distance. अब आपको पता होना चाहिए कि शॉर्टेस्ट Distance बनाते कैसे हैं। देखो शॉर्टेस्ट सपोज करो ये है, ठीक है, यहाँ से मुझे यहाँ तक का Distance पता है, ठीक है, ऐसा बन रहा है, और मुझे क्या बोला है, ए से ई फाइंड आउट करना है। तो शॉर्टेस्ट Distance आप पहले जाओगे कहाँ पे, पहले आप यहीं से जाओगे ना, अगर ये वाली चीज़ फाइंड आउट करनी है आपको तो आपको यहाँ से यहाँ तक जाना पड़ेगा, ठीक है, फिर आप यहाँ से यहाँ तक जाओगे तभी आप ये वाली चीज़ फाइंड आउट करोगे। तो यहाँ पे भी यही बोल रहा है, पहले आपको किस पॉइंट से जाना पड़ेगा, तो पहले वो ए से बी जाएगा, फिर बी से यहाँ जाएगा, फिर यहाँ से ई तक जाएगा, फिर जाकर ही वो शॉर्टेस्ट Distance क्या करेगा, फाइंड आउट करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, पॉइंट बी रहेगा, option number D. Question number one ये। अब क्वेश्चन नंबर टू लिखता हूँ मैं यहाँ पे। अब क्या देखो ये वाला क्वेश्चन नंबर सेकंड चेक करो, इसमें क्या बोल रहा है, if a man is standing facing north at point C, suppose करो ये सी पर एक बंदा है यहाँ पे, वो क्या कर रहा है, फेस कहाँ कर रहा है, नॉर्थ को फेस कर रहा है, ठीक है, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, how far and in which direction is point F. अब यहाँ से उसे बताना है कि एफ जो है कितना दूरी पर है और कौन सी Direction में है, ठीक है। तो यहाँ पे वॉज का यूज नहीं किया, तो मुझे पॉइंट सी से चेक करना पड़ेगा कि ये वाली Direction कौन सी होती है। देखो ये पॉइंट सी सपोज कर लो ना, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो पॉइंट सी यहाँ पर है, नॉर्थ को फेस कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ से चेक करनी है ये वाली Direction कौन सी होती है, वेस्ट Direction होती है। तो आपका आंसर क्या रहेगा, देखो वेस्ट तो आपका रहेगा ही रहेगा, और बोला है how far and in which direction. Direction तो मुझे पता चल गई कि कौन सी है, सी से चेक करनी है तो वेस्ट Direction है, ठीक है, लेकिन Distance फाइंड आउट करना है। अब देखो एफ और सी का Distance कितना है, देखो ई और डी का कितना है, बारह है, तो एफ और सी का कितना होगा, ये भी बारह रहेगा। टोटल बी और सी का चौबीस है, ठीक है। देखो टोटल बी और सी का चौबीस है और नीचे मुझे ई से डी तक का बारह दिया है, तो ये और ये कितना रहेगा, बारह रहेगा, और ये भी बारह रहेगा, तब जाके चौबीस बनेगा। तो एफ और सी का Distance कितना रहेगा, ट्वेल्व मीटर वेस्ट। तो आपका आंसर क्या रहेगा, ये रहेगा। मैंने यहाँ आंसर दिया नहीं है, नीचे ऑप्शंस गिवन नहीं दिए, एग्जाम में होगा तो आपको यही सब ऑप्शन दिए होंगे, और ये नहीं दिया होगा तो एन ओ टी लेगा, नन ऑफ दिस, ठीक है। तो आई होप आपको क्या है ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ लेकर आता हूँ। तो क्या देखो क्वेश्चन नंबर फोर्थ और फिफ्थ ये एक साथ ही है, ठीक है। तो देखो टोटल बोल क्या रहे हैं हमें, A B C D E F G H and I, total कितनी है, नाइन हाउसेज है, ठीक है, नाइन हाउसेज टोटल है। C is two kilometre east of B, तो अगर बी ये मान लिया, ठीक है, C is two kilometre east, तो इसका Distance कितना हो गया, टू किलोमीटर हो गया, ठीक है, यहाँ तक हो गया। A is one kilometre north of B, A आ गया यहाँ पे one kilometre north of B, ठीक है। And H is two kilometre south of A, H is two kilometre south of A, तो वन यहाँ तक हो गया, तो टू किलोमीटर करना है ना, तो एच क्या आ गया, यहाँ पर आ गया। टोटल Distance कितना है यहाँ से यहाँ तक का, ए टू एच का जो टोटल Distance है वो है टू, ठीक है। तो वन ऊपर वाला हो गया, तो ये भी कितना रहेगा, वन ही रहेगा, तभी जाकर क्या होगा, टू बनेगा। देखो ए से यहाँ तक का, ए से बी तक का जो Distance है वो क्या रहेगा, यहाँ बी लिख देता हूँ, ठीक है। ए से बी का वन रहेगा, बी से सी का टू है और बी से एच का वन है। ए से एच का टोटल कितना है, टू Distance है, ठीक है। तो ये Distance हमेशा याद रखनी चाहिए। G is one kilometre west of H. तो क्या देखो यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। H is two kilometre south of A, तो ए के साउथ में टू किलोमीटर पे कौन है, एच है, तो ए से एच का Distance कितना है, टू किलोमीटर है। ए से बी का वन है, बी से एच का भी वन है, बी से सी का टू किलोमीटर है। यहाँ तक हो गया। आगे देखो G is one kilometre west of H, G is one, one kilometre west, west में जाना है मुझे, तो यहाँ पर आ गया G is one kilometre west of H, ठीक है। तो एच पॉइंट ये है, देखो ये लिख देता हूँ, ये एच पॉइंट है, ठीक है। जी और एच का Distance कितना है, वन किलोमीटर, तो हो गया। अब देखो यहाँ पे एच क्या है, क्या बोला है, वाइल वर्ड यूज किया है, वाइल डी। तो ये वाइल वर्ड जो यूज किया किसके लिए यूज किया होता है, देखो एंड बट और वाइल जो वर्ड रहते हैं ये किसके लिए यूज होते हैं, फर्स्ट पर्सन के लिए यूज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला पर्सन कौन है, जी है, तो G, G is one kilometre west of D while D three kilometre east of G. अच्छा इसमें यहाँ पे वाइल जो है उन्होंने आगे दिया हुआ है, वाइल डी लिखा हुआ ना, अगर वाइल के आगे डी नहीं लिखा होता, सीधा लिखा होता इस three kilometre east of G, तो वो जी के लिए यूज होता। यहाँ लिखा है while D is three kilometre east of G, इसे कट कर देता हूँ।
While D is three kilometre east of G, तो जी के ईस्ट में थ्री किलोमीटर पे कौन है? डी बैठा हुआ है, ठीक है। डी बैठा है तो डी जो मैं बिठाऊंगा यहाँ पे, देखो टोटल थ्री है ना, तो वन, वन किलोमीटर ये हो गया, टू किलोमीटर ये हो गया, तो ये Distance टोटल, टोटल कितना हो गया? थ्री किलोमीटर हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक का। जी से डी का जो Distance है वो कितना है? थ्री किलोमीटर है, यहाँ तक हो गया। And F is two kilometre north of G, F is two kilometre north of G, तो जी के नॉर्थ में टू किलोमीटर पे कौन बैठा है? एफ बैठा है, तो एफ का जो पॉइंट है वो ये आ गया, ठीक है। सॉरी टू किलोमीटर बोला है, टू किलोमीटर ऊपर आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है। ये जो Distance है पूरा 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 कितना है? टू है, ठीक है। यहाँ तक आ गया। I situated just in the middle of B C, B और सी के बीच में कौन बैठा है? आई बैठा हुआ है, ठीक है। आगे बोल रहा है while E is in just middle of H और डी, एच और डी के मिडल में कौन है? ई बैठा हुआ है, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल डायग्राम बना है। तो ये पॉइंट आई है, ये पॉइंट ई है, ये एच है, ये बी है, ये ए है, ये सी है, डी है, जी एफ, ठीक है। क्वेश्चंस मैं लिख कर लाता हूँ। तो नंबर वन के बस पहला क्वेश्चन ये है कि Distance between E and G, तो देखो ई कहाँ पर है, ये जी हो गया, ठीक है, और ई कहाँ पर है, ये ई हो गया, इसका और इसका Distance फाइंड आउट करना है। तो देखो यहाँ से यहाँ तक टोटल कितना है, थ्री किलोमीटर है। वन किलोमीटर जी से एच तक हो गया और एच से डी टू किलोमीटर, तो टोटल कितना हो गया ये थ्री किलोमीटर। लेकिन आपको यहाँ से फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो एच से डी का टोटल Distance टू किलोमीटर है, लेकिन एच से ई तक जाऊंगा तो ये वन किलोमीटर होगा, वन प्लस वन तभी टू बनेगा, तो ये किलोमीटर ये कितना हो गया वन हो गया, और ये कितना हो गया वन हो गया, तो टोटल कितना हो गया जी से ई टू किलोमीटर। तो आंसर क्या रहेगा इसका, टू किलोमीटर रहेगा, ठीक है। question number second, तो यार देखो Distance between E and I, तो ई यहाँ पे दिए और आई यहाँ पे दिए, ठीक। तो बी और एच का Distance कितने है, देखो ए और एच का टोटल टू है, बी और एच का वन किलोमीटर है और ए और बी का वन किलोमीटर, तभी जाके ए और एच का कितना बनेगा two kilometre, one plus one कितना हो गया टू हो गया। अब मुझे यहाँ पे चेक करना है बी और एच का वन है तो आई और ई का कितना होगा, ये भी क्या रहेगा वन किलोमीटर ही रहेगा। तो ई और आई का जो Distance है वो कितना है वन किलोमीटर है। question number third, guys देखो question नंबर थर्ड ये है Distance between A and F, A यहाँ पर है, ठीक है, एफ कहाँ पर है, ये एफ है। तो देखो ये Distance मुझे फाइंड आउट करना है, ये कितना Distance है ए और एफ का। तो देखो जी और एच का कितना है, ये वन किलोमीटर है, तो ए और एफ का भी कितना रहेगा, ये भी वन किलोमीटर ही रहेगा। तो आपका आंसर क्या होगा वन किलोमीटर। तो गाइस आज के लिए इतना वीडियो काफ़ी है, टोटल फाइव क्वेश्चंस कराए हैं, और ये जो क्वेश्चन है ये थोड़े क्या बोल सकते हैं इसको तुम मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हैं जो हमने पढ़े हैं। तो जो भी कोई न्यू एस्पिरेंट है या कोई स्टूडेंट है उसने मेरा ये वीडियो चेक किया और उसे ये क्वेश्चंस बढ़िया लगे हैं, तो उन्हें क्या करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है। यहाँ लिख देता हूँ मैं, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को क्या करना है, लाइक और शेयर कर देना है, ताकि ये वीडियो और बच्चों तक भी पहुंच पाए। कोई भी अगर कोचिंग ले रहा है या वो अफोर्ड नहीं कर सकता है, अगर वो यूट्यूब से पढ़ रहा है तो वो मेरा चैनल रेकमेंड कर सकता है किस चीज़ के लिए, reasoning के लिए। तो at the rate reasoning one fifty one ये क्या है, मेरा चैनल का नाम है। इसे सर्च करोगे तो मेरा चैनल आ जाएगा। वहाँ पे जहाँ तक हमने पढ़ा है उन सब की प्लेलिस्ट मैंने अपलोड की है, तो वहाँ से वीडियो चेक करके आप पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है। टोटल फ्री है, कुछ पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आपको करना क्या है, अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियो से आपको कुछ गेन हो रहा है, कुछ नॉलेज आपको मिल रहा है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको ये दोनों चीज़ें करनी है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। और कोई भी डाउट रहता है तो वो आप टेलीग्राम में कोई क्वेश्चन हो तो आप स्क्रीनशॉट लेके वहाँ पे सेंड कर सकते हो कि मुझे ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, इसका आंसर आप मुझे बता दो, तो मैं आपको वहाँ पर क्या करूँगा, उसका आंसर बता दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम का मैं यहाँ लिख ही देता हूँ, T dot me slash Rahul one zero zero one two, ठीक है। तो ये क्या है, टेलीग्राम का है। अगर आपको टेलीग्राम पे कोई डाउट पूछना होगा तो वहाँ आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो बाय, आज का वीडियो इतना ही है। बढ़िया तरीके से पढ़ना और कोई डाउट हो तो यहाँ पे पूछ लेना, ठीक है।